Hello friend, circle of education welcomes you. अपने रोमांटिक राइटर की सीरीज़ में हम PB shelley कर रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने PB shelley की बायोग्राफी को बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस किया था। उनकी बायोग्राफी से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे उनको बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। आज की इस वीडियो में हम इनके जितने भी वर्क हैं वो किस ईयर में पब्लिश हुए हम ये देखेंगे, और अपकमिंग वीडियोस में हम इनके जो भी इंपॉर्टेंट वर्क है उनको डिटेल में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि जब भी लेक्चर्स अपलोड हों चैनल पे सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। अगर अगर और अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं, नोट्स समझ आ रहे हैं तो वीडियोस को लाइक करें और आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो PB shelley के वर्क्स की बात करें अगर, तो पहला वर्क इनका माना जाता है, इन्होंने लिखा था 1810 में द वंडरिंग ज्यू। हालांकि ये पब्लिश 1877 में हुई थी, बट इन्होंने इसको कंपोज जो है वो 1810 में ही किया था। लेकिन अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनता है कि इनका पहला वर्क, पहला नॉवल या पहली गॉथिक नॉवल कौन सी है, तो हम जो है ज़ेस्ट्रोजी पे ही टिक करेंगे। ये आपको याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो 1810 में इनका वर्क आया था ज़ेस्ट्रोजी, जो कि गॉथिक नॉवल थी। और सेम ईयर में इनके अदर वर्क्स भी आए थे, वो थे original poetry by Victor and Kezir. Next work इनका आया था posthumous fragments of Margaret Nicholson. इसी का टाइटल है, ये लॉन्ग टाइटल है, being poems found amongst the papers of that noted female who attempt the life of the king in 1786। 1811 में इनका वर्क आया था सेंट इरवाइन और द रोजीक्रूसियन, और सेम ईयर में इनका पैम्फलेट आया था द नेसेसिटी ऑफ एथिसिज्म। अगर आपने बायोग्राफी वाली वीडियो देखी होगी तो आपको ये वर्क बहुत अच्छे से याद होंगे। 1812 में आए थी इनकी वर्क द डेविल्स वॉक, जो कि एक बैलेड था, और 1830 में इनका वर्क आया था क्वीन मैब, जो कि एक फिलोसॉफिकल पोयम थी। 1814 में इनका वर्क आया था a refutation of deism in a dialogue. 1850 में इनकी पोयम आई थी अलास्टर, और इसका ही जो दूसरा टाइटल है वो है और the spirit of solitude. Other work आया था इनका सेम ईयर में वॉल्स्टीन और द मिस्टीरियस बैंडिट, जो कि एक चैप बुक था। 1816 में आया था Mont Blanc the demon of the world, और 1817 में आया था इनका work hymn to intellectual beauty, और साथ ही साथ लॉन एंड सिथना और the revolution of golden city, और इसका ही और टाइटल जो है वो है a vision of the nineteen century. तो ये जो है तीनों वर्क इनके सॉरी, दोनों वर्क जो है इनके 1817 में ही आए थे। और सेम ईयर में इनका जो आया था work the revolt of Islam, जो कि एक पोएम थी 12 कैंटोज में। 1818 में इनका फेमस वर्क ओजिमेंडियस आया था और the banquet आया था। बैंकेट क्या था? प्लेटो का वर्क था और इसको इन्होंने ट्रांसलेट किया था ग्रीक से इंग्लिश में। 1818 में इनका वर्क आता है फ्रैंकेनस्टीन और the modern Prometheus. तो इसका जो ये जो नॉवल है ना, ये आपने कभी ना कभी अपने सिलेबस में पढ़ी होंगी। तो ये जो नॉवल है ये तो लिखी थी मैरी शैली ने, जो इनकी सेकंड वाइफ थी, यानी जो विलियम गॉडविन की डॉटर थी, उन्होंने लिखा था फ्रैंकेनस्टीन। लेकिन जो इस नॉवल का प्रीफेस है ना, वो शैली ने लिखा था, इसलिए यहाँ पे शैली का नाम आ रहा है। तो फ्रैंकेनस्टीन का प्रीफेस जो है वो शैली लिखते हैं, यानी PB shelley. और सेम ईयर इनका वर्क आता है रोजालिंड एंड हेलेन, जो कि एक मॉडर्न लोग माना जाता है। 1819 में इनका प्ले आता है the sensi, जो कि एक ट्रेजिडी प्ले है 5 एक्ट्स में। और सेम ईयर इनके अदर वर्क्स आते हैं जैसे ode to the west wind, the mask of anarchy और जूलियन एंड मुडालो, जो कि एक कन्वर्सेशन है। 1820 में इनके वर्क्स आते हैं पीटर बेल the third, जो कि पब्लिश 1839 में हुआ था। फिर आता है प्रोमीथियस अनबाउंड, जो कि एक लिरिकल ड्रामा है 4 एक्ट्स में, बहुत इंपॉर्टेंट प्ले है ये इनका। अदर वर्क्स इनके आते हैं to a skylark, the cloud. Friends, हमको ये Peter Bell, to a skylark, the cloud, इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। वर्ड्सवर्थ के वर्क अलग हैं और शैली के अलग हैं, तो आप टाइटल को प्लीज़ ध्यान से देखना। फिर सेम ईयर में ही इनका वर्क आता है इडिपस ट्रेनमस और स्वेल फूड the tyrant, ये भी एक ट्रेजिडी होती है 2 एक्ट में, ट्रेजिडी इन 2 एक्ट्स। और सेम ईयर इनका वर्क आता है the which of Atlas, जो कि पब्लिश होती है 1824 में। 1821 में इनका फेमस वर्क आता है आ डिफेंस ऑफ पोएट्री, जो कि पब्लिश होती है 1840 में। एडोनाइस जो है वो पब्लिश होती है 1821 में। और सेम ईयर आता है इनका यॉन बाय प्लाटो, जो कि इन्होंने ट्रांसलेट किया था ग्रीक से इंग्लिश में। पिप्सी चीडियन आता है सेम ईयर में। फिर 1822 में आता है इनका हेलास, जो कि एक लिरिकल ड्रामा है। और सेम ईयर में आता है इनका ट्रिम्प ऑफ लाइफ, जो कि अनफिनिश्ड है, मतलब ये कंप्लीट नहीं कर पाए थे इस वर्क को, और ये पब्लिश हुई थी एट, 1824 में। फ्रेंड्स, प्ले को अगर अलग से कैटेगराइज किया जाए तो उसमें इनका आएगा सेंसी, जो कि एक ट्रेजेडी है 5 एक्ट्स में, चार्ल्स the first और हेलास, जो कि एक लिरिकल ड्रामा है, एडिपस ट्रेनस, जो कि है ट्रेजेडी 2 एक्ट्स में, और प्रोमीथियस अनबाउंड, जो कि लिरिकल ड्रामा है 4 एक्ट्स में। फ्रेंड्स, इनके जो भी इंपॉर्टेंट वर्क है ना, जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, आने वाली वीडियोस में हम उनको बहुत ही डिटेल में डिस्कस करते चलेंगे।
आज की इस वीडियो में हमें खाली ये देखना था कि इनके कितने वर्क्स हैं टोटल और कौन से ईयर में पब्लिश हुए या फिर उनका कंपोजिशन ईयर कौन सा था, क्योंकि बहुत बार होता है कि आपसे खाली कंपोजिशन ईयर पूछ लिया जाता है या फिर पब्लिक, पब्लिक या किस ईयर में पब्लिश हुई वो डेट पूछ ली जाती है, या फिर कौन सा वर्क किस पोएट का है या नहीं है ये पूछ लिया जाता है। तो इसलिए जितने भी इनके वर्क हैं हमें ये जानना बहुत ज़रूरी होता है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अपकमिंग वीडियोस में हम सारे वर्क्स जो हैं इनके इंपॉर्टेंट डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो को हम यहीं कंप्लीट करते हैं। Thanks for watching this video. और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियोस पसंद आ रही हैं लाइक करें और आपके जो भी ओपिनियंस है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें।